नमस्कार आप देख रहे हैं RG News और मैं आपके साथ सिमी दानी 36 गड़िन दुनों प्राकृतिक आपदाओं से जूच रहा है पिछले एक महीने के दौरान बारिश से, बिजली गिरने से, साप काटने से आदी प्राकृतिक आपदाओं से कम से कम 30 लोगों की जान चली गई और करीब 220 जानवरों कोई भी मौत हो गई है अगर बस्तर की बात करें तो इंद्रबती समेत कई नदियां खत्रे के निशान से उपर बह रही है जिले में 13 अगस से हुई अत्यधिक वर्षा की कारण नदी नाले उफान पर है 15 अगस को बारिश के कुछ बंध होने पर राहत मिली थी लेकिन इंद्रबती सहित अन्य नदी नालों में निर्मित बाड़ की स्थिती को देखते हुए प्रशासन द्वारा शिवरों में बाड़ प्रभावित परिवारों को रखा गया है और उन्हें पेजल भोजन से चिकित सा आदी सुविधायं दी जा रही है जगदलपूर शहर में वर्तमान में पनारा पारा उतकल भवन भैरमगंज पुत्री शाला भगत सिंग स्कूल, बस्तर तहसील के मधोता में भाटा पारा, प्रात्मिक शाला और अटल समरसता भवन, लोहंडी गुड़ा तहसील में कुमहली, प्रात्मिक शाला और उसरी बेड़ा स्थित अटल समरसता भवन में बाड़ प्रभावितों क को रखने की विवस्था की गई है किसानों के लिए यह भयंकर आपदा का समय है सब्जियां फसल बरबाद हो रहे हैं फसलों पर कीट लगना भी शुरू हो गया इसके चलते आने वाले दिनों में सब्जियों के फल तूटकर गिरने की आशंका बनी हुई है किसान चिंतिद है बैगन, भिंडी, लौकी, कदू, करेला, बरबटी, मिर्च, आदी की फसलें बरबाद हो रहे हैं करीब 40 प्रतिशत नुकसान सब्जियों की फसल में किसान उठा रहे हैं और यह पहली बार हुआ है कि जगदलपूर, बीजापूर, नैशनल हाइवे 163 पर पुन्री के पास इंद्रावती नदी का पानी सडक पर भी आ गया और सडक पूरी तरह से जल मगन हो गई है, बस सरजिले के कलेक्टर चंदन कुमार ने प्रशासन की टीम को हाई अलर्ट पर रखा है, दंतेबाडा के कलेक्टर विनीत नंदनवार और स्पी सिधार तिवारे खुद इंद्र से ज़्यादा गाओं को लिया है, शिवनात के किनारे बसे गाओं में 10 से 20 वीट तक पानी चला गया है, जिसके कारण प्रशासन पूरी तरह अलर्ट हो गया है, शिवनात के किनारे बसे इलाकों में जबरदस्त बाढ़ा गई है और इस से पहले 2002 में इस तरह की बाढ़ जिश दिये हैं, एक और जहां शिवनात नदी उफान पर है, वहीं गोदावरी और शबरी नदी का भी जलस्तर लगातार बढ़ता ही जा रहा है, पिछले नौदस दिनों से कोंटा के रास्ते 36 गड़का आंधर प्रदेश और तिलंगाना से संपर्क तूटा हुआ है, ट्र का वाटर लेबल 50 फीट से उपर पहुँच गया है और बॉडर इलाके के वीरापुरम के पास एनच 30 पर बाढ़ का पानी चला गया है, पिछले 9 दिनों से मार्क बंध है और दोनों तरफ वानों की लंबी कतारें लगी हुई है, ट्रक चालकों को भारी परिशानियों का सा इस बहाव के साथ बह गई हैं, हलांकि दो को तो ग्रामिडों ने बचा लिया, लेकिन 11 साल की तीसरी बच्ची का अभी तक कोई सुराग नहीं है, बच्ची को ढूनने पिछले 30 गंटे से SDRF की टीम जूटी हुई है, वहीं अर्पा नदी में भी दो यूकों के बहने की ख 18 अगस से प्रदेश में वर्शा की कतिविधियां फिर से बढ़ने की संभावना है, अगले कुछ दिनों तक बरसात होती रहेगी, वहीं बरसात के दिनों में आकाशी बिजली का कहर भी 36 गड़ में जारी है, जांजगीर चापा जिले में आकाशी बिजली गिरने की अलग- इपॉक्स और स्वाइन फ्लू ने भी दस तक देकर लोगों की चिंताएं बढ़ा दी है, मानसून आने के बाद से मौसमी बिमारियों का प्रकोग भी जारी है, डेंगू और मलेरिया बेकाबू हो चुके हैं, स्वास्य भाग के आकड़ों के मताबिक जनवरी 2022 से तीन अग में पूरे साल भर के दौरान डेंगू के केवल 57 केस मिले थे और 2021 में जनवरी से सितंबर के बीच 740 मरीज मिले थे, जबकि इस साल जनवरी से अगस्त की तीन तारीक तक करीब 860 मरीज मिल चुके हैं, वहीं तीन लोगों की जान भी जा चुकी है, वहीं मलेरिया ने भी रक्त का नमूना ले रही है और उन्हें मलेरिया की पुष्टी होने पर दवाई आदी दी जा रही है, साथ ही मच्चरों की रोक थाम के उपाई भी एकिये जा रहे हैं, और सरकार का दावा है कि मलेरिया की दर कम भी हुई है, बरसात की दिनों में 36 गर सर्पदंश की समस्य से भी जूचता आया है, अगर सर्पदंश की बात करें, तो हर हफते साप काटने से वहां एक की मौत होती है, मौत के कारणों पर नजर डालें तो जाड़ फूक की वजह से ही जादतर मौते होती हैं, लोग समय पर अस्पताल नहीं पहुचते और देरी हो जाने से जहर पू स्वास्व भागने 108 संजीवनी एक्सप्रस में भी एंटी स्नेक वेनम रखने की विवस्था कर रखी है, पूरे भारत में बहुत चुनिंदा जगह दुनिया के सबसे जहरीले साप कोब्रा के मौजूदगी है और इन ही जगों में कोर्बा का नाम भी आता है, जिंदा की ब अचास लोगों की मौत भी हुई थी, 2020 में कुल 353 के सामने आये थे, बहराल समझने की यह जरूरत है कि भारत की प्राकृतिक संड़चना में जंगलों, परवतों, नदियों, समुद्रों का बहुत महत्व है, असंग की लोगों की आज भी काएं इस से चलती है, लेकिन जब